Hello everyone, today we will see the paper of PSPCL Junior Engineer Electrical. ये फ़िलहाल हुआ था अभी 15 नवंबर 2021 को, तो इसको हम देखेंगे। इसके कुछ क्वेश्चंस जो हैं हम सॉल्व करेंगे। 70 क्वेश्चंस इसमें टेक्निकल के पूछे गए थे, तो उनको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आ, कुछ लोग कह रहे थे कि आ, आप पावर सिस्टम की जो सीरीज चल रही थी, मशीन की सीरीज चल रही थी, क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि मेरा जो बैकम का टैबलेट है वो ख़राब हो चुका है, ठीक है, तो मैं उस पर लिख नहीं, राइट राइटिंग जो पैड होता है वो उस पर मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, तो उसके लिए खेद है, ठीक है। ये बड़ी मुश्किल से मैंने आ, कुछ कुछ वर्ड्स जो हैं इस पेपर में मैंने माउस के सहारे ही लिखे हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम इस पेपर को पहले क्वेश्चन से। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, बहुत ही सिंपल सा पेपर है और सिंपल से क्वेश्चंस इसमें आए हुए हैं। तो fundamental frequency of the wave form 130 sine आपको ये गिवन है, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी आप जानते हैं कि V equals to V M sine omega T, I equals to I naught sine omega T, कुछ इस प्रकार से आपको दिया हुआ होता है। ओमेगा टी प्लस फाइव भी आपको दिया हो सकता है। तो ओमेगा की वैल्यू आपको सिक्स टू एट जीरो दी है यहाँ पर, ठीक है। तो ओमेगा टू पाई एफ है और जो कि सिक्स टू एट जीरो है, और आप जानते हैं पाई थ्री पॉइंट वन फोर होता है, और मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो सिक्स पॉइंट टू एट हो जाएगा, ठीक है। तो six point two eight F six two eight zero के बराबर होगा, और वहां से आप एफ को सॉल्व कर लेंगे तो थाउजेंड हर्ट्ज आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको वोल्टेज गिवन है, करंट गिवन है, फेज डिफरेंस आपसे पूछा है। फेज डिफरेंस आप समझ सकते हैं कि phi equals to phi two minus phi one आप कर देंगे, ठीक है। वोल्टेज और करंट के बीच में आप इसका फेजर डायग्राम बनाएंगे तो आप देख सकते हैं कि करंट जो है वो क्या कर रहा है आपका, वोल्टेज से थर्टी डिग्री क्या है, फेज डिफरेंस है दोनों के बीच में, तो थर्टी डिग्री आपका क्या आएगा, आंसर आ जाएगा। देखिए, अब parallel plate capacitor has capacitance of C farads, ठीक है। If the area of the plate is doubled and the distance between them is halved, then the capacitance of the capacitor is. तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आप समझ सकते हैं कि एरिया को डबल कर दिया है, ठीक है, ए आपका डबल हो जाएगा और ए आपका क्या हो जाएगा, हाफ, ठीक है। तो वन बाई टू ऊपर जाएगा तो टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर, यानी कि फोर कूलम फैरेड आपका क्या हो जाएगा, नया कैपेसिटेंस हो जाएगा। In the next question we have to find the number of poles. तो बहुत सिंपल है, N S equals to one twenty F upon P आपको अप्लाई कर देना है। फॉर्म फैक्टर आप जानते हैं अच्छे से, R M S upon average value होता है। मेल्टिंग टेम्परेचर ऑफ नाइक्रोम आपसे पूछा गया है। कई सारे मेल्टिंग टेम्परेचर आपसे SSC JE के एग्जाम में पूछे जाते हैं, साथ ही साथ बॉइलिंग टेम्परेचर भी आपको, बॉइलिंग पॉइंट भी आपको याद होना चाहिए।
Which of the following is correct for single phase induction motor? हमने कई बार ये क्वेश्चन देखा है, ठीक है। तो आप जानते हैं कि backward slip two minus S F होता है, इसको आप एस बी से डिनोट करते हैं और S B plus S F equals to क्या होता है आपका, टू के बराबर होता है। Which of the following instrument is used to measure insulation resistance? तो that is megger. Calculate the secondary voltage in a single phase transformer if the voltage primary side का वोल्टेज आपको गिवन और टर्न्स रेशियो आपको गिवन है, यानी कि एन की वैल्यू 60 गिवन है और प्राइमरी है 200, तो एन टू निकालना है, बहुत सिंपल है आपको, वो बी टू निकालना है, तो बी टू की वैल्यू कैसे निकाल लेंगे आप, मल्टीप्लाई हो जाएगा डायरेक्ट, तो sixty into two hundred. Wet skin यानी कि जब आपकी त्वचा गीली होती है तो आपका जो रेजिस्टेंस होता है वो थाउजेंड ओम के अक्रॉस होता है। एसी प्रोग्राम के बारे में आपसे पूछा गया है। नेक्स्ट आपका कि आपको टाइम पीरियड दिया है और फ्रीक्वेंसी निकालने को बोला है, तो फ्रीक्वेंसी वन अपॉन टी होती है, आप जानते हैं। Calculate the angular frequency. Angular frequency अभी हमने देखा था ओमेगा टू पाई एफ होता है और एफ की वैल्यू हंड्रेड हर्ट्ज आपको गिवन है, तो टू हंड्रेड पाई आपका क्या हो जाएगा आंसर। एच आर सी का full form high rupture capacity. देखिए इनमें से सत्तर जो क्वेश्चन हैं आपके इस पेपर के अंदर, इसमें से हम पचास के लगभग तो पहले से ही सॉल्व कर चुके हैं, क्योंकि अलग-अलग पेपर से ही इस पेपर में भी आपके क्वेश्चंस क्या हुए हैं, रिपीट ही हुए हैं। A pure capacitor has been connected across a DC source. At a steady state it will behave as. तो देखिए एक प्योर कैपेसिटर है, ठीक है, स्टेडी स्टेट पे कैसे बिहेव करेगा, open circuited. Which of the following is correct? तो सी हैश जो आपकी है वो हाई लेवल लैंग्वेज है। रैम स्लिप सिंक्रोनस मोटर की फुल लोड पे कितनी होती है, जीरो, क्योंकि फुल लोड पे आपकी जो सिंक्रोनस मोटर है वो आपकी सिंक्रोनस स्पीड पे रोटेट करती है नियरली, सो वेरिएबली आपकी जो स्लिप क्या होगी कितनी, जीरो होगी। कैपिटल कॉस्ट सबसे ज़्यादा किसका होता है, देखिए न्यूक्लियर पावर प्लांट, इसका कैपिटल कॉस्ट यानी कि सबसे ज़्यादा जो खर्चा होता है वो किसमें होता है आपका, न्यूक्लियर पावर प्लांट के अंदर। In a common base transmitter configuration आपको बेस करंट दिया है, एमिटर करंट दिया है, कलेक्टर करंट आपको फाइंड करना है। तो एमिटर करंट जो होता है वो आपका collector current plus base current होता है, ठीक है। तो I I C plus I B, और यहाँ से आप आई सी निकाल लेंगे तो आई सी की वैल्यू कितनी आएगी, one point one four milli ampere, बाकी की वैल्यूज आपको गिवन है।
A 1 meter long conductor carries a current of 40 ampere at right angles to the magnetic field. The force on the conductor is, तो देखिए F जो फोर्स होता है आपका वो V into I into L होता है। B आपका मैग्नेटिक फील्ड है, I आपका करंट है और L आपकी जो लेंथ है कंडक्टर की उसको शो करता है। तो आप जब मल्टीप्लाई कर देंगे इस 40 इंटू वन इंटू आप मैग्नेटिक फील्ड का, तो आपका आंसर आएगा 4 newton. Maximum, maximum torque angle of a synchronous motor is, तो देखिए मैक्सिमम टॉर्क एंगल आपका होता है 90 डिग्री। जैसे कि P जब आप निकालते हैं E naught upon X S sine delta, तो टॉर्क पावर अपॉन ओमेगा, तो उसके कंडीशन में जब आप, अ, टॉर्क, अ, फाइंड करते हैं यानी कि टी मैक्स लिखते हैं, तो जो आपका एंगल होता है वो 90 डिग्री हो जाता है। Colour of mercury vapour lamp is greenish blue. PMMC आप जानते हैं परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल होता है। द गिवन सिंबल इज, तो देखिए गिवन सिंबल आपका एक्स और गेट है, और आप जानते हैं एक्स और गेट को हम डिनोट करते हैं A B bar plus A bar B से, या फिर ए एक्स और बी। जीरो जीरो पे जीरो रहता है, जीरो वन पे वन, वन जीरो पे वन और वन वन पे zero. Generally short circuit fault in a transformer is protected by, तो देखिए मर्ज प्राइस प्रोटेक्शन जो होता है उसको हम डिफरेंशियल प्रोटेक्शन भी बोलते हैं, और मोस्टली ये यूज होता है ऑल्टरनेटर्स के लिए। तो जैसे मर्ज प्राइस प्रोटेक्शन स्कीम है और इसको सर्कुलेटिंग करंट प्रोटेक्शन स्कीम भी कहते हैं। साथ ही साथ बाकी की जो प्रोटेक्शन है, जैसे ऑल्टरनेटर स्टेटर अगर प्रोटेक्शन करना है तो हम करंट बैलेंस डिफरेंशियल रिले को यूज़ करते हैं, और साथ ही साथ वोल्टेज बैलेंस डिफरेंशियल रिले को भी यूज़ करते हैं। अगर हम ट्रांसमिशन लाइन के ओवर करंट की बात करें तो हम ओवर करंट रिले को यूज़ करते हैं। अर्थ फॉल्ट प्रोटेक्शन के लिए अर्थ फॉल्ट रिले यूज़ करते हैं। ट्रांसमिशन लाइन के लिए definite distance relay, time distance relay, ये सारी चीज़ें यूज होती हैं। 1 mega ohm equals to 1000 kilo ohm. Which of the following is condition for paralleling of DC generators? तो देखिए मस्ट कंडीशन होनी चाहिए कि आउटपुट वोल्टेज और पोलरिटीज जो भी, अ, पैरेलल आपके डीसी जनरेटर यूज हो रहे हैं उनकी क्या होनी चाहिए, सेम कंडीशन, सेम होनी चाहिए पोलरिटीज और output voltage. Calculate the slip of 6 pole 3 phase 58 induction motor if the, uh, motor rotates at 950 RPM. तो देखिए इसमें आपको कुछ करना नहीं है, मोस्टली आप स्लिप का फॉर्मूला जानते हैं। मैं टाइप करने की कोशिश करता हूँ अपने माउस से। तो N S minus N R upon N S होता है, ठीक है। तो एन एस मैं बता देता हूँ, आप one twenty F upon P से आप फाइंड कर लेना। एन आर आपको nine fifty R P M given है, N S one twenty F upon P हो जाएगा, स्लिप की वैल्यू आएगी 0.05।
मैक्सिमम एफिशिएंसी की कंडीशन आप जानते हैं, कोर लॉस कॉपर लॉस के बराबर होता है, P I equals to P C U. Find out seventh harmonic frequency if fundamental frequency is 20 hertz. देखिए फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आपको गिवन है, यानी कि एन इंटू एफ जब आप कर देंगे तो सेवन्थ हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी आपकी निकल जाएगी। जितनी भी आपकी हार्मोनिक गिवन होती है वो आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई हो जाती है, ठीक है। अगर थर्ड हार्मोनिक है तो थ्री इंटू टू हो जाता, सेवन्थ है तो सेवन इंटू ट्वेंटी हो जाएगा, तो one forty hertz. Among them which is a paramagnetic material, तो गोल्ड आपका क्या है, पैरामैग्नेटिक है। नेक्स्ट आपका instantaneous value of wave form V equals to B M cos omega t plus phi. तो देखिए जो बी एम होता है, ठीक है, और आपको इंस्टेंटेनियस वैल्यू निकालना है तो बी एम अपॉन टू हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना आएगा, thirty upon two. An amplifier has a voltage gain 100, beta की वैल्यू दी है 140 और power gain of the amplifier पूछा है। देखिए पावर गेन क्या होगा आपका, voltage gain into current gain, ठीक है, तो 100 इंटू वन फोर्टी कितना हो जाएगा आपका, 14, ठीक है, तो ओके आपका आंसर कितना आएगा, option number B. Which of the following bridge is not used for the measurement of inductance? देखिए Hayes bridge, Anderson bridge, Owens bridge inductance measure करते हैं। डी शॉटी ब्रिज का जो यूज होता है वो आपके कैपेसिटेंस मेजर के लिए आता है, ठीक है। बाकी की ये डीसी ब्रिज है, तो डीसी ब्रिज में Wheatstone, Corey Foerster, Kelvin, mega ohm ये रेजिस्टेंस मेजर के लिए आते हैं मेगर के साथ साथ। Maxwell inductance bridge, Hayes bridge, Anderson bridge और ओवंस ब्रिज, इनका यूज इंडक्टेंस मेजर के लिए होता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपका बनता है heavy side mutual inductance bridge, जो कि म्यूचुअल इंडक्टेंस को मेजर करता है। Campbell modification of Heaviside bridge भी आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस को मेजर करता है। डी शॉटी, शेरिंग ब्रिज और बेन ब्रिज, ठीक है, ये आपके कैपेसिटेंस मेजर करते हैं। और साथ ही साथ जो बेन ब्रिज होता है आपका, वो कैपेसिटेंस के साथ साथ आपकी फ्रीक्वेंसी को भी मेजर करता है। Interpole winding of the DC machine is connected in, तो इंटरपोल वाइंडिंग का जो कनेक्टेड होती है आपकी डीसी मशीन में, वो सीरीज होती है आर्मेचर के साथ। अगर हम आगे इंटरपोल की बात करें तो हमने कई बार और पेपर में भी देखा है कि इंटरपोल्स जो होते हैं वो सिमिलर होते हैं मेन फील्ड पोल्स के, लेकिन लोकेटेड होते हैं yoke between main field poles, yoke और मेन फील्ड पोल्स के। देखिए इंटरपोल्स का काम क्या होता है कि ये जो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग होता है उसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करता है, ठीक है, जो कि आर्मेचर रिएक्शन की वजह से हो रहा था, और जो कैंसिल करता है रिएक्टेंस वोल्टेज को जो कि आपके कम्यूटेशन के अंडरगोइंग होती है। तो ये सारी चीज़ें आपके इंटरपोल वाइंडिंग से रिलेटेड है, कई बार क्वेश्चन आपसे घुमा फिरा के पूछ लेते हैं। नेक्स्ट आपका each branch of star connected load has a resistance of 10.5 ohm, the resistance of each branch on an equivalent delta connection. तो देखिए आर डेल्टा पूछा है, three type of R star हो जाएगा, ठीक है, थ्री से मल्टीप्लाई कर देना आप, तो थ्री से जैसे आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर आएगा थर्टी वन पॉइंट फाइव ओम। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, वन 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 वन, तो आप इसको गैप बना के आराम से कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका three identical alternators rated at 11 K V twenty five M V A are connected in parallel, find out short circuit M V A if the terminal if sub resistance reactance of each alternator is thirty percent. तो देखिए शॉर्ट सर्किट एमवीए का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, base MVA into hundred upon reactance percentage होता है, और रिएक्टेंस परसेंटेज निकालने के लिए आपको जो थ्री आइडेंटिकल ऑल्टरनेटर्स दी हैं और आपको जो थर्टी परसेंट सब ट्रांजिएंट रिएक्टेंस दिया है उससे आपको डिवाइड करना पड़ेगा। तो Point three upon three identical alternators जो कि जीरो पॉइंट जीरो वन आएगा, और इसको परसेंटेज में जब आप सॉल्व करेंगे तो टेन परसेंट आ जाएगा। जैसे ही आपका टेन परसेंट आ जाएगा, बेस एम वी ए आपको गिवन है twenty five into hundred upon ten which is equal to two fifty आपका क्या हो जाएगा आंसर। सो आपसे ये बन ही जाएगा, मैं क्वेश्चन आपसे समझ सकता हूँ कि वन इंटू टू की power five plus one into two की पावर फोर, कुछ इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। वन इंटू टू की power three plus one into two की पावर टू, वन इंटू वन की power one plus one into one की पावर जीरो, तो आपका आंसर सिक्सटी थ्री आ जाएगा, ठीक है। वैसे आपको आता ही होगा ये क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका कि एक three phase slip ring induction motor है जिसका रोटर रेजिस्टेंस गिवन है और स्टैंड स्टिल रोटर रिएक्टेंस आपका गिवन है। Calculate the external rotor resistance required to obtain maximum torque at starting. तो देखिए मैक्स आपको रोटर एक्सटर्नल रोटर रेजिस्टेंस निकालना है और जो कि रोटर रिएक्टेंस आपको गिवन है और साथ ही साथ रोटर रेजिस्टेंस आपको गिवन है। तो देखिए X two minus R two हो जाएगा, ठीक है, और point four minus point zero five यानी कि point three five ohm per phase आपका क्या हो जाएगा answer. Which of the following is used for the protection of electrical equipment from lightning and switching surge? तो वो यूज होता है आपका lightning arrester.
देखिए, generated voltage of a synchronous motor is 100 volt. If the excitation increased 1.8 times, what will be the new generated voltage? Excited voltage को बढ़ाया जा रहा है 1.8 टाइम्स, तो आप समझ सकते हैं कि जो जनरेटेड वोल्टेज होगा वो मल्टीप्लाई होगा जितना आपका जनरेटेड वोल्टेज है उससे, ठीक है। तो उसका मल्टीप्लाई हो जाएगा आपका, यानी कि एक्साइटेशन का 1.8 इंटू हंड्रेड। नेक्स्ट आपका if a wire of length 10 metre having a cross section area of 1 meter square and a resistance of 5 ohm, the specific resistance of material. देखिए R equals to rho L upon A जाते हैं आप, और रो आपसे पूछा गया है, ठीक है, सारी वैल्यूज गिवन है, 5 रेजिस्टेंस गिवन है, लेंथ 10 मीटर गिवन है, एरिया 1 मीटर गिवन है, तो आप समझ सकते हैं 10 आपका कितना आएगा, 5 equals to 10 into rho upon 1, ठीक है। इसको सॉल्व करने पे आपका आंसर आएगा 5 अपॉन 10 यानी कि 1 अपॉन 2.5 ओम मीटर। देखिए अगला है आपका अंडरग्राउंड केबल है, has an insulation of relative permeability of 2। अगर उस इंसुलेटिव मटेरियल को रिप्लेस कर दिया जाए दूसरे मटेरियल से जिसकी रिलेटिव परमिटिविटी है 4, तो आपसे पूछा है कि कैपेसिटेंस क्या होगा केबल का। तो देखिए आप C equals to epsilon A upon D जाती है, यानी कि C आपके एप्सिलॉन डॉट एप्सिलॉन आर के प्रोपोर्शनल होगा। तो आपको दोनों एप्सिलॉन आर वन और एप्सिलॉन आर टू की वैल्यू गिवन है, तो सी टू की वैल्यू जब आप निकालेंगे तो फोर अपॉन टू हो जाएगी, यानी कि वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, double. The RMS value of the sinusoidal waveform represented by the equation, ठीक है, तो आप जानते हैं V equals to V R M S sine omega T होता है, और यहाँ पे वी आर एम एस की वैल्यू कितनी है 200, क्योंकि बी एम अपॉन टू यानी कि बी आर एम एस अपॉन जब टू रूट टू निकालेंगे तो root two root two cancel out हो जाएगा और 200 आपकी कितनी बचेगी value. Volt second upon ampere, तो वोल्ट सेकेंड अपॉन एम्पियर जो आपकी वैल्यू है वो इंडक्टेंस को शो करती है। एच टी टी पी की फुल फॉर्म आप अच्छे से जानते होंगे। देखिए तीन कैपेसिटर 12 माइक्रोफैरेड पैरेलल में कनेक्टेड है, तो जो रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्टेड होता है उसकी तरह वर्क करेंगे और तीनों क्या हो जाएंगे add. Addition of 1010 and 1101 is, वन इंच किसके बराबर नहीं होता? तो देखिए point two five four centimetre के बराबर नहीं होता है। Joule per second is the unit of power, work upon time. Among them which is symmetrical fault, तो थ्री फेज जो फॉल्ट होते हैं आपके वो आपके सिमेट्रिकल फॉल्ट होते हैं, बाकी जो ऑप्शन है वो आपके अनसिमेट्रिकल फॉल्ट के दिए हैं। इसमें से किसमें स्टैंड बाई लॉसेस नहीं होता? तो हाइड्रो पावर प्लांट में। एक किस प्रकार का डेटा है? तो एक प्रकार का जो इस पर पॉइंट एट लगा हुआ है, इसलिए एक फ्लोटिंग टाइप का डेटा है। Calculate zero sequence reactance component of current if current flow from neutral to ground is 24 ampere. So zero sequence component में I N upon three होता है और I N आपको गिवन है 24, तो 24.3 कितना हो जाएगा 8 ampere. Next is energy stored in a coil if the coil carries a current of 20 ampere and inductance of a coil is 40 millihenry. तो E equals to one by two L I square आपको अप्लाई कर देना है। Next is permeance unit, so weber per ampere turns. 27 in octal number system आपसे पूछा गया है, तो देखिए कैसे करेंगे, 27 बाई एट करना, तो 27 बाई एट आपका कितना आएगा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, और जो रिमाइंडर होगा वो भी आपका थ्री होगा, तो 33 आपका आंसर होना चाहिए, यहाँ 23 लिखा है। The effect of temperature on metals and insulating materials is that the resistance of metal increases and that of insulating material decreases. ठीक है, तो जैसे जैसे रेजिस्टेंस बढ़ाएंगे मेटल के केस में, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा, और इंसुलेटिंग मटेरियल और सेमीकंडक्टर में टेम्परेचर बढ़ाने पर रेजिस्टेंस की वैल्यू डिक्रीज होती है। Which of the following is true for the medium voltage not exceeding 650 volt? तो 650 वोल्ट से कम होना चाहिए for the medium voltage applications. Supplier shall not permit to vary the frequency of AC by not more than 3% from the declared frequency. तो देखिए सप्लायर जो होता है उसको परमिशन नहीं है कि जो एसी का फ्रीक्वेंसी है, ऑल्टरनेटिव करंट का फ्रीक्वेंसी जो है वो 3% से ज़्यादा वेरी कर सके। दो रजिस्टेंस है, दोनों थाउजेंड ओम के पैरेलल में कनेक्टेड है, दो सौ, दो सौ वोल्ट डीसी सोर्स के अक्रॉस करंट फ्लो एक आपसे पूछा गया है, तो I equals to V upon R आपको अप्लाई कर देना है। ठीक है, पैरेलल में कनेक्टेड है तो थाउजेंड और थाउजेंड पैरेलल में कितने हो जाएंगे आपके, thousand into thousand upon two thousand. ठीक है, तो उस प्रकार से I equals to V upon R आपको लगा देना, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है।
देखिए इक्विवेलेंट रजिस्टर आपको फाइंड करना है टर्मिनल ए और बी के अक्रॉस। तो 50 ओम 50 ओम और ए क्या हो जाएगा आपका 100 ओम, ए भी 100 ओम और 100 100 आपका सीरीज में, तो 200 ओम और 200 ओम आपका 50 ओम के साथ पैरेलल में हो जाएगा। तो 200 into fifty upon two fifty which is equals to 40 ohm. Resistivity की यूनिट किससे डिनोट होती है, तो ओम इंटू मीटर। तो ओम मीटर आपका क्या है, रजिस्टिविटी की यूनिट है। Parallel path of DC wave winding, तो पैरेलल पाथ ए से डिनोट होता है, ए इक्वल्स टू होता है वेव वाइंडिंग के केस में, और आपका होता है सॉरी सो दूसरा क्या होता है आपका लैप बाइंडिंग। तो लैप बाइंडिंग के केस में क्या होता है, A equals to number of poles के बराबर, ठीक है। Calculate the voltage regulation of a single phase transformer if the full load secondary voltage 80% of no load secondary voltage. तो देखिए आसानी से आप देख सकते हैं कि परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन होता है no load minus full load upon full load. यहाँ पे फुल लोड सेकेंडरी वोल्टेज 80% है नो लोड सेकेंडरी वोल्टेज के, तो 100 माइनस 80 आपके पास कितना बचेगा, 20% आपका क्या हो जाएगा वोल्टेज रेगुलेशन, ठीक है। एनर्जी कंज्यूम पूछा है तो energy consume power into time होता है, यानी कि पावर होता है वी इंटू आई। पावर आपको गिवन है 50 वॉट और टाइम है 1 मिनट, यानी कि सेकंड में आपका हो जाएगा 60, तो 3000 आपका क्या हो जाएगा आंसर। सीआरओ आपका होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। एमएमएफ आपसे पूछा गया है, करंट गिवन है, नंबर ऑफ टर्न्स गिवन है, लेंथ और थिकनेस। तो लेंथ और थिकनेस का कुछ लेना देना नहीं है यहाँ पे। एन इंटू आई होता है आपका फॉर्मूला एमएमएफ का, तो एमएमएफ का formula N into I twenty into milli ampere into thousand, ठीक है। तो आपका आंसर आएगा 20 एम्पियर टर्न्स। यहाँ पे क्वेश्चन खत्म होते हैं हमारे 70 क्वेश्चन। बहुत ही बेहद सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल Question Paper था आपका पूरा। तो इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। कल यानी कि 25 को हम सेकंड जो आफ्टरनून का पार्ट है उसको सॉल्व करेंगे। साथ ही साथ जो सीरीज हमारी चल रही थी पावर सिस्टम और मशीन और बाकी की सब्जेक्ट्स की, उसको भी हम कंटिन्यू रखेंगे। थोड़ी तबीयत अभी सही नहीं है और बैकअप का जो हमारा टैबलेट है जिस पर हम लिखते हैं वो भी अभी ख़राब हो गया है, तो उसको अभी सही कराना है। देखते हैं, फिर मिलते हैं।